शुभमन गिल, उम्र 20 प्लस, इतने कम उम्र में कोई जब भारत के लिए कप्तान बनता है तो उसके ऊपर एक बहुत बड़ा दायित्व होता है, लेकिन एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी भी होती है कि अपनी कैप्टेंसी के अंदर में इतने बड़े-बड़े सीनियर प्लेयर्स को किस तरह वो खिला सकता है। और यही अपॉर्चुनिटी मिली है शुभमन गिल को, जिसकी मैं जो तारीफ करूं बहुत कम है, क्योंकि शुभमन गिल पंजाब के खिलाड़ी हैं, पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन की तरफ से खेलते हैं और जो भारत न्यूजीलैंड दौरे के लिए जा रहा है उसके लिए जो टीम गठित हुई है उसमें शुभमन गिल को कप्तान बनाया गया है। और शुभमन गिल के ही कप्तानी के अंडर में इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का ये दौरा होगा और वो इंडिया ए के कैप्टन बने हैं। मैं आपको बता दूं, इंडिया ए, इंडिया ए की जो कमान है दी गई है शुभमन गिल के हाथों और इसी टीम के अंदर हार्दिक पांड्या भी खेल रहे हैं, पृथ्वी शॉ भी खेल रहे हैं, तमाम बड़े-बड़े प्लेयर इस टीम का हिस्सा हैं और शुभमन गिल को यह मौका मिला है। लेकिन अगर मैं आपको बता दूं कि इंडिया ए टीम की जो कप्तानी शुभमन गिल को दी गई है, इसके साथ 4 दिवसीय मैच भी वो लोग खेलेंगे न्यूजीलैंड दौरे पर। और शुभमन के जो बल्ले से निकला है, अगर मैं आपको बता दूं तो इस बार विजय हजारे ट्रॉफी में शुभमन गिल के बल्ले से दोहरा शतक निकला था। तो दोहरा शतक और उसके बाद एक और अपॉर्चुनिटी जब उनको मिली और आखिर वो कब लाइमलाइट में आए वो मैं आपको बता दूं, जब अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ था 2018 में, उस वक्त 2018 में अंडर 19 वर्ल्ड कप खेला गया था, जिसमें भारतीय टीम में शुभमन गिल भी खेले और भारत ने ऑस्ट्रेलिया को फाइनल में हराया था और ट्रॉफी जीती थी। और अंडर 19 वर्ल्ड कप जिताने में शुभमन गिल की भी अहम भूमिका थी। इस वक्त बताया गया कि वही एक ऐसा दौर था जब शुभमन गिल का नाम सबके जुबा पर आया कि कोई खिलाड़ी विदेश में गया और अपने देश को वर्ल्ड कप दिलाया। अंडर 19 वर्ल्ड कप दिलाया था उन्होंने, साल 2018 का वक्त था और उसके बाद उस मैच में वो उपकप्तान भी थे, लेकिन शुभमन गिल को उस वक्त प्लेयर ऑफ the tournament का खिताब भी दिया गया था। साथ ही बेहतरीन प्रदर्शन के मुताबिक उन्हें पिछले आईपीएल सीजन में कोलकाता नाइट राइडर्स, मैं आपको बता दूं कोलकाता नाइट राइडर्स जो कि शाहरुख खान की टीम है, उस टीम में वो खेलते हैं। और इस बार भी एक बहुत संशय हुआ था कि हो सकता है कि शुभमन गिल इस टीम की कप्तानी करते, लेकिन जो डीके हैं दिनेश कार्तिक, उनके लिए मौका मिला। लेकिन इस खिलाड़ी को पूरे 1 करोड़ रुपए में खरीदा गया है। मैं आपको बता दूं आईपीएल की सीजन में इस युवा बल्लेबाज को केकेआर ने 1 करोड़ रुपए में खरीदा। बहुत ही उतार चढ़ाव भरा रहा इनका करियर, लेकिन दोहरा शतक इन्होंने जमाया था। 13 अगस्त को वेस्ट इंडीज दौरे पर जब भारतीय ए टीम खेली थी, उस वक्त शुभमन गिल ने यह मैच खेला और इस मैच में उन्होंने डबल सेंचुरी मारी थी। और डबल सेंचुरी मारने के बाद अंडर 19 वर्ल्ड कप में भी बेहतरीन उपकप्तान और बेहतरीन उनका साझेदारी, उनका रन, और उसके बाद केकेआर में 1 करोड़ रुपए में उनकी प्राइस हुई। बहुत उतार चढ़ाव भरा रहा है उनका करियर, लेकिन बहुत ही सुलझा, बहुत ही नामी करियर। लेकिन अब शुभमन गिल को बनाया गया भारतीय ए टीम का कप्तान, उनकी कप्तानी में खेलेंगे तमाम प्लेयर्स और न्यूजीलैंड दौरे के लिए टीम गठित की गई है भारतीय ए टीम की, जिसके कप्तान है शुभमन गिल। तो फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत और देखते रहिए next9sports.